Intercomputary Education की इस class में आपका स्वागत है इस class में हम formula tab के अंदर auto sum में max के बारे मुख़ते हैं इसकी help से हम लिखे हुए number में से सबसे largest number को निकाल सकते हैं यहाँ पर मैं कुछ value लिख देता हूँ यहाँ अब देख सकते हैं मैंने कुछ value लिख दी हैं मैं इसको sit को juom कर देता हूं यहां से अगर हमें सबसे largest number को निकालना हूं तो हम एक तरीका है कि यहां पर क्या करें जो number लिखे हैं उसके नीची क्लिक करें auto sum में जाए और max पे क्लिक करें और just keyboard चे इंटर करें किया हूं करें यहां पर देख सकते हैं आप सबसे largest नमर्य यहां पर निकल आया है अगर यह काम आप रोग एक करते हैं तो चुए आप इससे उसके नमर निकालना है तो यहां पर किलिक करके हम ऑटॉसम में जाके आप्ट किलिक करके इंटर करेंगे तो वो भी हमारा value से largest value निकल आएगा अगर आपने अलग-अलग cell में मैंने चीट को नीचे कर दिया है अगर आप अलग-अलग cell में कोई number लिखते हैं और आपको इन में से सबसे largest number निकालना है तो आप insert function में जाएए यहाँ पर आपके कर सकते है all click करें यहाँ पर के बाद हमें max देखना है चलिए हम यहाँ पर नीचे ट्रैक करेंगे इसको और max पर click करके okay करना है इसके बाद देख सकते हैं इस तरह से box आ गया है हम seat को थोड़ा नीचे कर देते हैं और आपकी पहली value कहां लिखी है उस पर click करना है आपको इसमें जो कुछ है इसको रफ कर देते हैं इस box में नंबर वाली में यहाँ पर click करते हैं इस box में इसका answer आ चुका है और उगे करते ही यह answer यहां पहुंच जाएगा इस तरह से आपके कर सकते हैं max को निकाल सकते हैं इसके साथ सथ अगर आपने कोई value एक साथ लिख रखी है तो भी निकाल सकते हैं यानि कि कोई largest record है उसमें से निकालना है तो भी निकाल सकते हैं एक और तरीका है कि आपके करें max निकालने के लिए value आप equal लगाएं यानि बराबर max लखें bracket open करें और जो value है आपकी उस पर click करें इसके बाद यहां पर next और last value पर click करके आपको bracket close करना है और just enter कर देना है आपकी बड़ी value निकलाएगी इसके साथ अगर आपने कोई number ज्यादा लिख रखे हैं उससे निकालना है तो उस तरह से भी निका सकते हैं मैं यहां पर कुछ लार्जिस टेकॉर्ड लिख देता हू और इसके बाद इंटर आप देखेंगे यहां पर largest value हो गई है और फिर क्या करना है इस पर mouse को pointer ले जाना है जब यह black color के प्लैस बनके आए तो mouse से दोबर click करना है left button से जैसी आप click करेंगे तो यहां पर आप देख सकते हैं अभी students की जो सबसे largest number है यहां पर आप देख सकत होंगा मैं आपको इसके बारे में बता सुगू इस वीडियो में इतना ही घन्नवाद